दोस्तों, manipur में महिलाओं से निर्वस्त्र परेड करवाई गई, ये हम सब ने देखा किस तरीके से manipur में महिलाओं के साथ बदसलूकी की गई। लेकिन इस पूरे मामले पर महिला एवं बाल विकास मंत्री एक भी बयान उनकी तरफ से नहीं आया। जी हाँ, उस पार्टी की मंत्री जिसने निर्भया कांड के बाद केंद्रीय सरकार पर जमकर हंगामा किया। इतने नहीं, जब राष्ट्रपति को राष्ट्रपत्नी बोला गया तब भी मंत्री जी ने खूब हल्ला काटा। लेकिन जब बात manipur की आई, जहां इनकी अपनी सरकार है, जहां इनकी डबल इंजन सरकार है, वो सरकार जो पंजाब, हिमाचल और दिल्ली में अपनी सरकार बनाने की बात करती है, वो सरकार manipur के हालातों को नहीं संभाल पा रही। दोस्तों, आखिर संसद में हुआ क्या, वो आपको बताते हैं। दरअसल manipur में हो रही हिंसा की घटना को लेकर सवाल पूछने पर केंद्रीय मंत्री smriti irani राज्यसभा में पूरी तरह से भड़क गई। प्रश्नकाल के दौरान कांग्रेस सांसद अमी याग्निक ने केंद्रीय मंत्री से पूछा कि क्या महिला मंत्री manipur पर बोलेंगी। इस पर ईरानी भड़क उठी और उन्होंने उल्टा कांग्रेस पर आरोप लगा दिया। उन्होंने कांग्रेस सांसद के सवाल के जवाब पर पलटवार करते हुए कहा कि कांग्रेस manipur हिंसा के तथ्य छिपा रही है। वहीं उन्होंने आरोप लगाया कि राहुल ने manipur में आग लगा दी है। प्रश्नकाल के दौरान कांग्रेस सांसद अमी याग्निक ने पूरक प्रश्न करते हुए कहा कि महिला एवं बाल विकास मंत्री smriti irani से जानना चाहा कि वो और मंत्रिमंडल में उनकी महिला सहयोगी manipur के मुद्दे पर कब बोलेंगी। इस पर smriti irani भड़क गई। उन्होंने कहा कि वो इस बात पर घोर आपत्ति व्यक्त करती है। न केवल महिला मंत्रियों बल्कि महिला राजनीतिक नेताओं को भी manipur के साथ ही छत्तीसगढ़, राजस्थान और बिहार में होने वाली घटनाओं पर भी ध्यान केंद्रित करना चाहिए। तो यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि smriti irani ने ना सिर्फ यहाँ पे manipur की बात की बल्कि छत्तीसगढ़, राजस्थान और बिहार की यहाँ पे बात की, जहां पर उनकी अपनी सरकार नहीं है। यहाँ उन्होंने बात इसलिए की क्योंकि राजनीति फैलानी थी, उन्हें राजनीति एक तरीके से करनी थी, इसलिए उन्होंने राजस्थान का नाम लिया, बिहार का नाम लिया और छत्तीसगढ़ का नाम लिया। देखिए, उन्होंने प्रश्न किया कि क्या अमी याग्निक इन राज्यों में महिलाओं पर हुए अत्याचार की घटनाओं पर बोलने का मादा रखती हैं। smriti irani कांग्रेस पर निशाना साधते हुए इतनी हमलावर हो गई कि उन्होंने manipur में हो रही हिंसा में कांग्रेस का हाथ तक बता दिया। उन्होंने कहा कि क्या आपके भीतर मादा एवं साहस है कि आप छत्तीसगढ़ के बारे में बोले? क्या आप में साहस है कि आप राजस्थान के बारे में बोले? क्या आप में साहस है कि आप बिहार के बारे में बोले? क्या आप में साहस है कि आप लाल डायरी के बारे में बोले? उनमें इस बारे में बात करने का साहस कब होगा कि एक कांग्रेस नेता के वहां जाने के बाद manipur जलने लगा? ये बताने की हिम्मत कब होगी कि राहुल गांधी ने manipur को कैसे आग में झोंक दिया? वहीं इसको लेकर arnab goswami भी लगातार bjp सरकार से सवाल कर रहे हैं। अर्नब ने कहा कि ये वही bjp है जिसने निर्भया मामले पर सड़क पर बवाल काट दिया।
उस वक्त मांग किया करती थी कि केंद्र सरकार इस्तीफा दे। हर किसी ने बीजेपी के स्टैंड की तारीफ की, लेकिन अब लगने लगा है कि ये दूसरी बीजेपी है जिसने महिला आयोग को अनुमति दी कि 34 दिन तक इस मुद्दे पर शिकायत पर अनदेखी की जाए। ये वही बीजेपी है जिसके सामने लड़कियों के साथ बदसलूकी की गई, महिलाओं को निर्वस्त्र कर उनसे परेड करवाई गई और इस पर रिस्पॉन्स देने में भी बीजेपी को 77 दिन लग गए। ये बीजेपी है जिसकी सरकार ने निर्वस्त्र महिलाओं को भीड़ के पास छोड़ दिया ताकि गैंगरेप और परेड कराई जा सके। ये वही बीजेपी है जिसकी आंखों के सामने सब कुछ हुआ, एक भी पुलिस वाले से पूछताछ तक नहीं हुई। ये वही बीजेपी है जो कह, कहती थी कि राष्ट्रीय सुरक्षा का मुद्दा है, लेकिन इस बात को नहीं समझती कि एन बीरेन सिंह को सत्ता में रखना सत्ता, राष्ट्रीय सुरक्षा और manipur दोनों के लिए खतरनाक है। ये वही बीजेपी है जिसे लगा कि मानसून सत्र आ गया है तो कुछ बोलना ही पड़े। अगर संसद सत्र नहीं आता, वीडियो वायरल नहीं होती तो शायद बयान भी सामने नहीं आता और कोई एक्शन भी नहीं लिया जाता। अब ऐसे में अगर आप गंभीर हैं तो manipur में राष्ट्रपति शासन लगाइए, यही आपकी गंभीरता की परीक्षा है। ये कहना है arnab goswami का। अब आप समझ सकते हैं कि ये मुद्दा कितना ज्यादा बड़ा मुद्दा है, लेकिन बीजेपी इस मुद्दे को गुस्सा करके, भड़क कर इस मुद्दे को दबाने की कोशिश कर रही है। लेकिन इसको लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, आप अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।